Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए पोहा की रेसिपी लेकर आई हूँ। आपको ये पोहा ज़रूर अच्छा लगेगा, आप इसे ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पे ये पोहा है जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके इसको ड्रेन करने के लिए रख दिया था। आपको इसको पानी में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, नहीं तो ये गल जाएँगे, आपके पोहे अच्छे नहीं बनेंगे। आपको इसको सिर्फ वॉश करके साइड में रख देना है, इसका पानी निकल जाए। मैंने थोड़ा सा ऑयल गरम किया, उसमें थोड़े से डाले मूंगफली। इसको अच्छे से थोड़ा रोस्ट कर लेना है आपको, हल्का सा रोस्ट करना है आपको इसको। इसे रोस्ट होने के बाद आप निकाल लें। उसके बाद उसी तेल में मैंने डाला यहाँ पे राई, करी पत्ता, कटे हुए प्याज। अब अच्छे से थोड़ा सा आपको प्याज को भूनना है, दो तीन मिनट के करीब अच्छे से इसे भूनिए। थोड़ा सा आपका प्याज भुन जाए, उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बारीक कटे हुए आलू। आप और भी सब्जियाँ डाल सकते हैं आपकी चॉइस की। यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ मैं, यहीं पे मैं डाल दे रही हूँ नमक, जो भी पोहा में चाहिए पूरा नमक आप स्टेप बाय स्टेप पे डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ ताकि आलू अच्छे से पक जाए और मैं इसे थोड़ा सा ढक दूँगी एकदम लो पे करके। इसको बीच बीच में आप चलाते जाएं और देखते जाएं आलू पक गए हैं। थोड़ा सा जब आलू पक जाए तो मैं यहाँ पे डालने जा रही हूँ इसमें टमाटर और मिर्ची, हरी मिर्ची, थोड़े से मटर। अच्छे से इसको चलाना है। यहाँ पे रूटीन के मसाले डाल दे रही हूँ मैं। थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। अच्छे से आपको मसालों के साथ अब सब्जी को भूनना है। मसालों भी अच्छे से भुन जाए और सब्जी भी अच्छे से हमारी पक जाए। तो आप इसके लिए इसको ढक दें थोड़ी देर। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे मसाले अच्छे से हमारे भुन चुके हैं, सब्जी भी अच्छे से हमारी पक चुकी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा आमचूर, ऑप्शनल है आमचूर।
अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ पोहा और इसको आपको अब अच्छे से मिलाना है। देखिए पोहा बिल्कुल खिले खिले तैयार हो रहे हैं, क्योंकि आपको इसको मैंने जैसे बताया है वैसे ही इसे सिर्फ वॉश करके रख दें, पानी में बिल्कुल भी ना पोहा को छोड़े। थोड़ा सा यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चीनी, इतने सारे मसालों को बैलेंस करने के लिए। इससे आपका मीठा नहीं होगा पोहा, थोड़ा सा स्वाद अच्छा आएगा। आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे मैं डाल रही हूँ नींबू का रस और ये मूंगफली मैं डाल दे रही हूँ उसमें। देखिए डिलीशियस से पोहे हमारे तैयार हैं। आपको ज़रूर अच्छे लगेंगे, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching. Please do like, comment.